दोस्तों अब हमारे सामने बात करने के लिए आ रहे हैं AICP पार्टी के नेता और एडवकेट श्री लक्षमन जी मेरे साथियों, मैं आपके सामने आज अपना एक नया रुप सामने रखकर बात करना चाहूँगा खास करके इस धर्ती और इस धर्ती से चुड़े इंसानों के बारे बारे मैं जहां खड़ा हूँ, वही मेरी धर्ती है दुनिया में कहीं भी ऐसा प्रवासन नहीं हो रहा हूँ इस धर्ती को हड़पने के लिए और छीनने के लिए जो जूटा कानून मनाय गया वो है प्रवासन कानून जो बार हमने बांद कर रखी है, वो सिर्फ धर्ती पर ही नहीं, हम इंसानों के दिलों पर भी है आपको याद होगा वो छोटा सा नंजय कोट गाओं, जहां तमिलाडू और केरल के लोग आपस से मिल जुल कर रहते थे ऐसे फेद भाओं के बारे में नहीं पता था फिर भी मैनत करके, काम करके, सालों साल जन्जय कोट के लोग जी रहे थे और ऐसे ही तमिल लोगों पर डीवाईपी पार्टी के लोगों ने प्रवासन के दाम पर धबा लगा दिया है उन्होंने परिमल जी की प्रतीमा को भी तोड़ डाला घर, बच्चे, परिवार और जिंदगी सब कुछ नच्ट कर दिया डीवाईपी पार्टी के लोगों ने इन्हें छोपड़ पट्टी में नदी के किनारे, गंदी सड़क के किनारे ऐसी जगह फेक दिया जो इंसान के जीरे लाइक नहीं है जाते हुए लोगों को इंसानियत छोड़ कर तमाशे की तरह देखने वाले हैं डीवाईपी पार्टी का प्रेसिडेंट आमर नार्ड इंद्रा एस्टेट और परिमल कॉल्ली को भी हरपने के लिए धुंखार गुंडो का इस्तेमाल किया गया और इन अत्याचारी ग्रिमिनल्स को पालने वाला था अमर नार्ड अपने सारे गुनाहों को सबसे छुपाने के लिए अपने मामा विजयानन को एमपी के रूप में वही लेकर आया था और अपने खुद के भाई अपु नाम के जहरीले सांफ को अमर नार्ड ने आने वाले एलेक्शन में विजयानन के बदले डिवाई पार्टी का अध्यक्ष बना गिया नंजई कोटे में डिवाई पी के इस खून खराबे में लोकल लोगों ने बाहर के लोगों के साथ मिलकर हथ्यारों का करवार शुरू किया और खून खराबा किया अब सोच बदलने का वक्त आ गया है छोपड़ पट्टी के गंदे नालों में रहने वाले अपने दमिल लोगों से मैं लक्षमन वादा करता हूं कि उन लोगों को इस नंजई कोटे में वापस लाकर उनका हक दिलाऊंगा टीवाई पी के जूटे वादों को ए आई सीपी बाटी टक कर देगी बड़े बड़े सवाव और छोटे छोटे दवावों के साथ अम अरनाथ के खिलाफ आवाज उठाने की कोशिश करेंगे और आप में आवाज उठाने की हिम्मत है तो मैं एड़ोकेट लक्षमन आपको बता रहा हूं कि हमारी इस धरती के इंसानों को दराने और मारने के लिए आगे ये हर्गिस नहीं होने देगा बंद कर दो ऐसे नहीं चलेगा ये सिर्फ लक्षमन की जितावनी नहीं है ए आई सीपी आज आपको मौका दे रही है ये नंजय कोटे का अर्मान है नंजय कोटे के लोगों को मेरा नमन धन्यवार प्रवासन क रोकना होगा तभी हमारी सिंद्गी रोशन होगी रवासन को रोकना होगा चाहे नया कानून बनाना पड़े रवासन को रोकना होगा तभी हमें हमारा हद मिलेगा रवासन को रोको रवासन भाई सब्सक्राइज कर दो आप दूप नहीं दो नहीं है, प्रेयर शुरू हो जाएगी, तुम लोग चलो, चलो चलते हैं टीचर, मैं निकलती हूँ, बेटी, क्या तुम नहीं जा रही, प्रिया के पिता तो गुजर गया, मेरी पिता तो यसा है, अगर आप खुद कुछ नहीं कर पाए, तो मैं यहां क्यों रुकूं। जरूर लेंगे —जरूर लेंगे, जरूर लेंगे ये लक्षमण वकील का जो प्लैन था वो तो फेल हो जुगा है हम लोगों ने सुचा नहीं था कि ऐसा होगा इस हाधसे को होते देख हमें कुछ 뉴스 जल्दी ही कर दिखाना होगा इस मौके का हमें इस्तमाल करना होगा नहीं तो दुबारा ऐसा मौका कभी नहीं मिलेगा मनोहर ठीक से सुन लो इस काम को रात को ग्यारा बजे अंजाम देना होगा तब ही अमरनाथ पार्टी ओफिस से निकलता है वो अपनी पार्टी ओफिस में बैठ कर ही सारा वक्त शारा पीता रहता है अब एक हफ्ता पहले ही घर जाते वक्त उसकी कार एक पेड़ से टकरा गई उपर वाले की क्रिपा से बच तो गया लेकिन उसके पैर में चोट लगी और कार तो चकना चूर हो गई उस दिन तो बच गया लेकिन मनोहर तुम्हारे लिए ये काम आसान हो जाएगा अब ना तो वो भाग पाएगा ना उसके लोग जमा होंगे जब मनोहर उस पर हमला करेगा हे फोटो दे ये लो कब किसको कैसे उठाना है मुझे सिखाने की ज़रत नहीं है मनोहर को फोटो देकर बेकार में टेंशन दिया और नहीं तो क्या कोई शेर को उसके चारे के बारे में फोटो देकर बताता है क्या वैसे सूरज विपक्षी पार्टी के लोगों को नाराज नहीं करना चाहिए जीना मुश्किल कर देते हैं चलो गाड़ी निकालो अच दो में अचारे लुग्या लुग्या लुग्या, अजिए है विए पार्टी का अविए विए खावार में वार्टीumm किस ने किया ये हाल पार्टी के खिलाफ हम लोग दंगा नहीं कर सकते हम तो गरीब लोग हैं किसी तरह गुजारा कर रहे हैं वो दुकाने तोड़कर पैसा लुटके चले गए कौन थे वो आप तो ऐसे पूछ रहें जैसे कि आपको यहां के बारे में कुछ पता ही ना हो आप तो यहां के ऐसा ही है यह इसका है नंजपड़म पॉलिस टेशन के अंदर क्रिमिनल के जो वारदात हुई है वो कुछ इस तरह से हैं सर 14 मर्डर केस हुए है इंस्पेक्टर तुझे अंदर करने के लिए मेरे यह आदमी मिले थे क्या यहां जिंदा रहना है तो हमारा साथ देना है पड़ेगा इलेक्शन का वक्त है नहीं तो अमरनाथ सर खुद यहां आते हैं पूरे इलागे में डी वाइपी पार्टी के पोस्टर लगाने थे यह काम इने करना था पर आपने तो इन्हें अंदर कर दिया आप वेसला कीजिए पोस्टर यह लगाएंगे कि आप क्योंकि अगर शाम को बत्ती जलने से पहले पोस्टर नहीं लगे तो अपनी प्यारी बीवी को एक सफेद साड़ी भी दिलादे उमर चलो तू मिल लोगों को लेकर जाओ चंद्रा तू यहीं पर रुकेगा अगर कोई कंप्लेंट करने आए तो समाल लेना आगे तू समझदार है पता है न क्या करना है आएंदा कोई भी उस कंपाउंट के आसपास भी नहीं दिखना चाहिए वरना वर्दी के सारे स्टार निकालके ओटरिक्षा चलवाओंगा पानी लेकरा श्टेशन तो जाकर आए है क्या खुद से पानी भी नहीं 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 सकते किचिन से यह भी यह पुलिस वाला है इसे खाकी पहनने का हाग ही नहीं तुसरा कोई काम प्यो नहीं करता इसलिए पुलिस के नाम पर धब बाया है इतनी पुलिस होने के बावजुद भी अमर का दैशत खत महीं नहीं हो और है यह तो अजय में इसाइड चुट्टे की समसे बड़ी पारा है, आप देख सकते हैं, हमारी पूलिस. उनकी टीम बाकी लोग कहा थे, वो बाकी पुलिस वाले कहा थे, ठाना अंदर से खा ले, यूँचा ले. इस बीच केस में उन्होंने सूसाइड अटेंब्स क्यों किया? ऐसा वेशाक की मृत्यों पर हम डिवाइपी पार्टी की तरफ से उन्हें शुर्दांजली प्रदान करते हैं उनके परिवार की हर मदद के लिए हम लोग हमेशा ततपर रहेंगे और वेशाक की मौत के बारे में सीबी आइचीप सेकेर्टी ने करा है कि इस केस की सीबी दौरा गहराई से तैकिकात होनी चाहिए इस पुलिस वाले का इस तरह से खुदकुशी करते के पीछ उसमर क्या दबाओ होगा इसके बीछे क्या राज है इस मौत को ऐसे मावुली तरीके से नहीं लेना चाहिए इसके पीछे क्या वजय है ये ढूंट कर लोगों के साफने ला नहीं होगा अगर पुलिस वाले की खुदकुशी के पीछे कोई दबाओ है या कोई गुंदागर्दी का दबाओ है तो उनके खिलाफ मैं टैंकी ठीक है तो अब मैं भी चलता हूँ विजे सभसने कल सुदा मिलूंगा के बाद इस केस को सीवी आई को सौफ किया जाएगा अभी हॉस्पिटल के मौजरी से ऐसा ही डैसर की बॉड़ी को बहार लाए जाने वाला नहीं नजय को जनरर बिना बताए कहां चले गए थे तो इतना लेट होना था तो पहले ही बता देते अरे उस हॉस्पिटल में कितन आदी हम कर पहुच सकते हैं अप्पू उस आदमी ने सुसाइट क्यों कर लिया अरे छोड़ो ना संगीता अपने को क्या मतलब आज़ा बिटा आज़ा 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 कौन बैठेगा गाड़ी में इलेक्शन में तुम्हें खड़ा करने वाले हैं वैसे तुम्हें एंपी बन जाओगे क्या अरे जरूर बनूंगा पहले जाकर अपनी डिग्री कंप्लीट कर लो ओ बड़े चले एंपी बनने अमर एंपी बनने के लिए अप्पु मुझसे ज्यादा काबिल है क्या तुम कुछ बोल क्यों नहीं रहे हो गणपती है और शिव भी है और एक तीसरा आदमी भी है उसकी भी हमें जरूरत पढ़ने वाले है तुम्हारी पैर में चोट लगी है तुम घर चले जाओ मैं काम निप्टा लूँगी इस बच्चे की देखभाल मैं नहीं करूंगा चुप चप गाड़ी चलाओ बलो, कोन तो अमर नाद है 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 कि इतनी देर हो गई तुम वहां से निकल चुके थे ना अरे पूछीय मत अपो भाई आते से में रेलीवे स्टेशन पर एक आदमी को लिफ्ट दे दी उसी में लेट हो गया है है कैश सेफ है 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 अपो भाई एक पैग मिलेगा क्या यह यह थैंक्यू भाई कट ले निकल अच्छा चलता हूं भाई है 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 बिजू मेरे लिए चाय लेके आना सुन रहे है है हुआ हम है चाय दे मेरे पास नहीं है तेरे पास नहीं है जल्दी आरे कहां मरना था इतना दे रहा है तू भी चाय ले ले इसके पास तो होगी क्या बोल रहे हो यह लोग कभी नहीं सुधरने वाले लगता है इससे काम करने को इच्छा नहीं है अरे वाईशाकन सर एक बात बोलू स्टेशन को साफ करना हो तो मेरे पास आदमी है अरे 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 अब्दुल चाय पिके तो चाय अब्दुल बेरे चाय अरे ज़रा जल्दी चलना यह तो मैंने मान लिया कि हम सब हार मानकर यहां खड़े हैं तुम भी मानती हो क्या हार मानकर पीछे नहीं मुड़ सकते यूनिफॉर्म पहन कर बैग लेकर घर से बाहर निकलेगा तो यहीं सोचूंगी न कि यहां आ रहा है मैंने कुछ गलत कहा क्या आज कलके लड़के तो अपनी मनमर्जी करते हैं हमारी कहा सुनते हैं इसे पढ़ाने लिखाने में पूरी उम्र लगा दी कहा कहा मननत नहीं मांगी एक बार पलिनी मंदिर तक भी गई थी उसके बाद दिरूपती गई उसके बाद इसके एक दोस्त ने इसकी नोटंकी के बारे में मुझे बताया अगर ये ऐसे ही करता रहता तो ये नोकरी भी हाथ से जाती मैंने सही कहा ना ये बात सही है वही तो मेरा मतलब है वो बीना काम का ही घुमते रहते हैं अगर मेरा पोता यहां नहीं आया था तो मुझे ख़बर तो करनी चाहिए थी पर तुम लोग नहीं सुधरोगे किसी को ना मेरे पोते की और ना मेरी पड़िया एक दाद ही हमने केनाते और करते क्या सकती है उसे जितना हो सका मैंने उस बिले किया चाहिए ले किया आप गलत मत समझे हम लोग पुलीस वाले तो जरूर है और यह पुलीस टेशन भी है सही कहा लेकिन हमारा काम पुलीस वालों की तरह नहीं है यहां का माहूल ही ऐसा है अफसोस अफस्टार नहीं है अफस्टार नहीं है कौन सा पुलीस टेशन लिखाया नंजई कोटे ब्रांच चाहे कोई भी हो पस वो पुलीस टेशन है इतना ही काफी है यहां नंजई कोटे में मैं किसी का रोना धोना सुनने नहीं आया लेकिन कोई किसी की वज़े से रोयेगा तो उसकी ऐसी की तैसी कर दूँगा यहां पर मैं कुछी दिनों के लिए रहूँगा लेकिन जब तक इस पुलीस टेशन में रहूँगा तब तक हम सब पुलीस की डूटी निभाएंगे आया समझ में या वापस समझाओ चलो अब बताओ अपने अपने बारे में सर मैं यहां का हेड कॉंस्टेबल अबदुल्ला हूं मेरी एक बीवी है और एक बेटी है सर कुट्टम पिलाई सर यह मेरा पोता है गोविन हर चीज में माहिर है यह बात और है कि जो भी करता है सब कटबड हो जाता है सर मैं ट्राइवर हूं भीजू पैतिस साल का हूं सर मैं राइटर सुन्दर हूं मेरी एक बीवी और दो बच्चे है मैं जो अपनी जीप की स्पीड कैसी है अभी सर जीप की जितनी स्पीड है उतनी स्पीड से चलाकर अभी वापिस आता हूं अब डीजल का खर्चा मैं दोंगा जहां कहूंगा महाले चलना पड़ेगा ठीके सुर प्राणादम कलियुद्धम अब आपको किसी से डरने की सरूरत नहीं है विजो तो यसीप तजीप की साथ जीप पयार है अगासर जीप देए लिए पर्प्राइ पर्प्राइ यह पर्फ़ पर्फ़ दो पर्फ़ पर्प्राइ जिकायत करदा का नाम और पता गुपत रखा जाएगा पबलिक से हम सपोर्ट की अपील करते हैं एक बात और ध्यान रखिए आगे से अगर किसी ने आपको कोई धम की दी तो सुन्दरम बसकरो ठीके सर्थ साथ पेरुमल नाम के एक सड़क है ज्यादा तर तमिल के लोग वही पर रहते थे लेकिन अब अपू के शासन की वज़े से उन्हें प्रवासन करके जाना पड़ा है अब कोई भी तमिल यहां नहीं रहता है सर वापस आने वाले अमरनाथ के नाम से बहुत डरते हैं सर सच मोले तो यह बहुत बुरा है सर इस प्यारे से शेहर को पापियों ने एक जंगल बना करके रखा हुआ था जब से तु यहां पर शिकारी बनके आया है यह लोग डर डर क्या भागने लगे हैं पर इतना कुछ होने के बाद भी मैं ही हूँ जो तुमारे साथ अब तक खड़ा हूँ अब तो नंजय कोटे के तुम्ही राजा हो तो प्रजा पे कुछ आहसान करो ना मालिक हो सके तो थोड़ इसी हमें भी पिला दो मालिक इस गाओं में कोई मर्द नहीं है क्या राजेंट्रा मर्द क्या और वो भी यहां पे हाँ थूर यह क्या पे है मेरेजरा नीचे टको के आठा हूँ इसे इसे माग ख़राब कर दिया है हेलो हम नहीं आज़ा ले अब तयार होया के निया है अब तयार होया के निया है इस बंदे में बहुत गर्मी है मेरी बात तो बहुत हलके में ले रहा है हुआ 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 अरे देख क्या रहे इसे हॉस्पिटल लेकर जाओ सर आप क्या सोच रहे हैं एक गाओ था जहांके लोगों को वहां से निकाल दिया गया था मेरी भी बच्पन की एक ऐसी ही कहानी है उस कहानी को मैं याद करना भी पसंद नहीं करता और जो हम पसंद नहीं करते हैं उसे अगर कोई याद दिला है तो गुस्सा तो आएगा ही न इसलिए मैं ऐसे ही पेश आता हूँ आगे से ध्यान रखना हूँ ऐसा ना होने पाए और नंजाई कोटे में हथियार का करूबार नहीं चलना चाहिए मेरे प्यारे सर नंजाई कोटे में मिठाई के दाम पर हथियार मिल जाते हैं ऐसा मैंने कहता लोग कहते हैं मैं हथियार सिर्फ उन्हें बेचता हूँ, जिने मैं अच्छी तरह से जानता हूँ और सर, आपको आपके पसंद की हर चीज में जाएगी अपूछ आपना मूपनकार 9mm Colt है, इटालियन मेड, लाइट वेट, मेटालिक फिनिश और मैगजिन कपैसिटी के बारे में पूछ ये ही मत, इतनी कीमती है कि मार्केट में अवेलिबल नहीं है निशाना कभी चुकता नहीं है सर, अगर चाहिए तो गिफ्ट समझ के रख सकते हैं मुझे खरीदने की कोशिश करोगे, तो ये तुम पे चलेगी अगर मैं चाहूं तो अभी पुलिस टेशन पहुचकर उसे उल्टा लटका कर मार डालूंगा और इसमें वक्त नहीं लगेगा, ये देखिए इलेक्शन होने वाले हैं, इसी लिए छोड़ दिया उसे तो फिर वहाँ जाकर बोलना चाहिए न, चार भाड़े के टट्टू अपने पास रख के ये चोर पुलिस का खेल मेरे साथ नहीं खिलने का वो अपना पाड़े किसी और के हाथ से धुलवना चाहता है क्या, अरे वो दोनों भाई ऐसे ही मुझसे आकर मिले, देखो कुछ बातें छुपा कर रखने में ही भलाई है, यही अकलमंदी है अकलमंदी की बात कर रहा है, अपने बदन पर ओड़ने के लिए एक छोटा सा कबड़ा नहीं था तुम लोगों के पास, इतनी जल्दी भूल गया क्या, हा, विज्यानंद, तुम्हें वहां से लेकर यहां तक पहुंचाने के लिए मैंने क्या कुछ नहीं किया, MP यादाश कमजोर हो गई दुमारे, डॉक्टर, इसका बी-पी बेकार में चेक कर रही है, जाकर बच्चे को देखिए, तुम्हारे भाई के खिलाफ मैंने कभी कोई बात नहीं की है, लेकिन अभी जो यहां पर बैठा है, वो मेरा बाप है, उससे इज़त से बात किया करो, अरे, जस्ट मिस, जो हम आइस्क्री में पावर सप्लाए देखे थे ना, वो एक गास सिलिंडर के पावर के बरामर है, एक बड़े बंगले को बढ़ाने के लिए, एक गास सिलिंडर काफी है, आप क्या बोलते हो, सर आपके कॉर्टर इस में गास सिलिंडर नहीं है, उसके मैं एक एक्सपेरिमेंट करूँगा अगले संदे उसे निकाल कर रखिए देख लूँगा सर सुन्दर्म ने फोन किया था वहां रास्ते में डीवाइपी पार्टी और एसीपी पार्टी के बीच में जगडा हो गया है उसने हालात समहलने की कोशिश की पर उससे कुछ हुआ वो पूछ रहे कि आप जाएंगे वहाँ सर मारने वाले डीवाइपी पार्टी के हैं प्रवासन ने जने पार्टी से निकाल दिया था उनसे मिलने के लिए कर रात को आया था लगता है इनके दिमाग में कोई प्लान है जब मैंने जाकर पकड़ने की कुशिश की तो मेरी बात भी नहीं सुने प्यारे देशभक्त नागरिकों जब एक बेगुना आदमी को दो गुंडे मिलकर मार रहे हो तो गाउँ वाले खड़े होकर तमाशा देखें ये गलत है एक सिम्मेदाब नागरिक को कभी खड़े होकर तमाशा नहीं देखना चाहिए आज जो किसी और के साथ हो रहा है कल वो आपके साथ भी हो सकता है तो क्या करेंगे इधर पुलिस वालों की कोई जरूत नहीं है बुला इसको बुलाना है अगर किसी भी वर्दी वाले ने या कदम रखा ना तो उसके भी ऐसी आलत करूंगा याद रखना प्रियो नागरिकों यह कोई मामूली हास्ता नहीं है अब आप लोगों के सामने असली तमाशा पेश किया जाएगा गुंडा गर्दी का समय अब समाप्त हो चुका है कैसे यह आप आगे देखें उची आवाज में धंकी देने की कोशिश भी मत करना उची आवाज सुनना मुझे पसंद नहीं और रही मुझे धंकी देने की बात तो तेरा बाब भी अगर तुम्हारा जनम लेगा ना तो भी कुछ नहीं हो सकता क्रुम्हारा जनम लेखें इसमें भी लिख है रसाक को चाहा इसमें भी लिखाया, रसाक को उठाओ बीजू को उठाने लिखाया, अब इसने क्या गुनाह कर दिया? उमर को उठाओ लिखाया, उमर को उठाने की हिम्मत है क्या? उमर, बहुत बड़ा सेर्दर्द है सर अगर तुमारे अंदर हिम्मत है तो इन सब को छोड़कर अमरनाथ को उठाके दिखाओ लिखने वाले का नाम जोर से पढ़ना एक लेटर पर भी किसी का नाम नहीं लिखा है सर जिन जिन को उठाना है उनकी कम्प्लीट डीटेल मुझे बिलनी चाहिए हमारे बास उनकी कोई डीटेल नहीं है सर वो डॉक्टर सहीबा इंतजार कर रही है बच्चों को वैक्सिनेशन देने की बात कर रही थी आप जरा उनसे मिल लेंगे क्या ओओ ओके सर मैं संगीता हूँ डॉक्टर संगीता हैदराबाद से हूँ अमरनाथ मेरे कजिन है वो यहाँ पर नहीं आपाये तो उन्होंने कहा कि मैं आकर आपसे बात कर लूँ मडम आप डरिया मत जो भी है सर देख लेंगे नंजन कोटे में आना ही आपकी गलती है सर यह जो आप चोर और पुलीस का खेल खेल रहें न अगर यह चलता रहा तो आप कहीं के नहीं रहेंगे और आप के लिए अच्छा रहेगा अगर आप अमर के मामले में दखल अंदाजी ना करें कि इस बात को आप अपने दिमाग में बिठा लीजे यही कहने आई थे MP विजे आनंद के एक लोती बिठी विदेश से पड़िये डॉक्टर है यह एक हैदराबाद के लड़के से प्यार करती थी और वो दोनों बहुत क्लोस थे लेकिन एक दिन अचानक उसके प्रेमी का एक्सिडेंट हो गए और एक्सिडेंट के बाद वो कोमा में चला गए डॉक्टर ने कहा कि उसका बचना मुश्किल है तो अमरनाथ ने उसके प्रेमी को उसके ही सामने मार डाला और प्रेगनेंट हुई संगीता को यहां गाउ लेगरा एडवोकेट लक्षमन जो अध्यक्षपद निभा रहे थे उनके जगे आप किसी और को चुरना होगा अगर उस पद के लिए किसी और ने कोशिश की तो उसका भी मनोहर जैसा ही हाल होगा यहाला जब पार्टी के लोगों को पार्टी में विश्वास ही नहीं है तो इलेक्षन से पहले AICP को अलग करने में ही भलाई है तो फिर सब लोग सर्व सहमती से किसी एक व्यक्ति को अध्यक्षपत के लिए चुनो पार्टी के चार-पार्ट नाकामयाब मेंबर्स में मैं भी हूँ सिर्फ पांस साल पहले तक ही हमारे पास जनता के विश्वास और सपोर्ट की ताकत थी लेकिन अमारनाथ ने उन सब के बीच में डर पैदा कर दिया उस बदनाम DBI पार्टी को खरीद लिया सिर्फ इतना ही नहीं इंद्रा स्टेट के हजारों परिवारों का नाम ये कहकर काट दिया कि वे दूसरे राजचके हैं लेकिन जो लोग AICP पार्टी में शामिल थे उनको हटाने की इमत नहीं कर पाए पर जब वो लोग गाँ छोड़कर जा रहे थे तो उनसे हमदर्दी नहीं जताई अगर हम ऐसा करते दोन लोगों की शक्ती से हमारी पार्टी मजबूत होती अब इलेक्शन तक इंतजार करना होगा मज़ा और कुछ नहीं कहना आप हमारे दर्शकों को क्या ये बता सकते हैं कि आखिरी समस्या का आप लोगों की तरफ से कोई हल निकल भी सकता है या फिर नहीं इंद्रा स्टेट में कोई भी नहीं था अब वो ये पूरा स्टेट तो बेचने वाले हैं ये सब कॉर्परेशन में चलने वाली एक शाजिश है तमिल लोगों को वहां से हटा कर इन लोगों ने इस जगह को हड़ा पलिया है सच तो दुनिया के सामने इस वक्त हमारे साथ नंजन कोटी के एमपी श्री विजयन अंदन जी जुड़े हुए है हेलो श्री विजयन अंदन जी आप सुन रहे हैं हाँ हाँ मैं सुन रहा हूँ आप सवाल पूछी एलेक्शन अब काफी नस्दीक आ चुके हैं एक सीट के लिए कई सारे उम्मीदवार एक साथ खड़े हैं अब ऐसे वक्त पर तो क्या D.Y.S.E. दो भागों में बढ़ने वाला है या फिर जो साथ उसे चलती आ रहे ही प्रॉब्लम इसी तरह इस साल भी यूही चलती ही रहेगी या कोई सॉलुशन निकलेगा उसका मिस्टर वेनू आप जो सवाल पूछ रहे हैं वो गालत है आप कहें तो मैं न्यूस चैनल पर सुनाओं आपकी पार्टी के कई सारे लोग इन क्रिमिनल एक्टिविटीज में सगल आप कहें तो मैं उनके नाम भी सुना सकता हूं सुना तो मैं क्या करूँ हर पार्टी के लोग अपने समर्थकों के साथ भाषन देरें इलेक्शन आने वाला है अगर इन लोगों में मेरे दल को कमसोर करने के इतनी हिमत है अगर मीडिया की आड में कुर्सी पर बैट कर अपनी मनमानी करोगे तो फिर हमें इसके बारे में सोचना पड़ेगा तो इसमें मैं क्या कर सकता हूं तुम ही बताओ जो बोलू करोगे करूँगा ज़रूर करूँगा भाए प्रवजिए थिपते हुए आप छलोओ अरे बंटी पालती लेक्राप उमर, तुम्हें समवार को पुलिस टेशन आना होगा, ऐसा ही नहीं बुलाया है तु पुराना अब्दुल नहीं लग रहा है तेरको ये ठुले लोग प्रमोशन तो नहीं दे रहे मजाग बंद करो उमर, तुम्हें समवार को पुलिस टेशन आना ही होगा यहीं तुम्हारे लिए बेतर होगा आऊंगा ना वह इसे भी उस नए इंस्पेक्टर से अब तक मुलाकात नहीं होई आके मिलता हो अच्छा मैं इसे घर में सब ठीक ठागा ना आप से कुछ कहना था मैं बच्पन से इंजीनियर वरना चाहता था लेकिन मेरे बापा ने अरे यह क्या सिलिंडर है आग लग गई तो यह लेजी फिर भी मैंने ट्रेनिंग के साथ बीटे कम्पलीट किया इस बीच में उनका स्वर्गवास हो गया तब से मैं ड्यूटी जॉइन करके अपनी दादी की सेत रहता हूं यह जो इसमेल है यह वाकाई गैस की है या फिर तुम्हारे पेट की गैस है सर्थ सर्य यह रेगुलेटर काम तो कर रहा है ना आजकल खाना पिना टाइम पर नहीं कर रहा है हां जो जड़ा वो रेगुलेटर चेक करनो ओके अरे सर अमारे पास तरिफ दस सेकंड बचाए सर आप ना हो सेके बच्छ करनो हो अरे इका बखागरेओ अरे रुको तो अरे भूबरले उल्को अरे रुको अरे लुको आट बिरले इंदी ऐसार और लेडीज होस्टल के बगल में घर किराय से देना है सर आपको किराय के घर की तलाश थी ना लेडीज होस्टल के बगल में घर खाली है जो पिछली कुछ समझ हाँ सर मैं पोच गया हूँ जर आपके क्वाटर से धमाकें के आवाज आई थी तुम्हें एक दिन लेट क्यों आए वो क्या है न सर मुझे लोगों को इंतजार कराना बहुत पसंद है मुझे भी अगर हमारा साथ दोगे तो ही तुम चैन से जी सकते हो आज तक मुझसे किसी ने ऐसे साथ देने की बात नहीं की चलो आजाओ आइंदा मैं तुम्हें कभी किसी नेता के साथ नहीं देखना चाहता और उसी तरह एक भी नेता तुम्हारी खातिर मुझे नहीं मिलना चाहिए दोनों में से चाहे जो भी होगा उसका नुकसान तुम्हें ही सहना पड़ेगा और हाउमार कोई अच्छा किराय का घर हो तो बताना ज़रा देखना है गाड़ी निकाल नमक वगेर ठीक है ना ओ स्टेशन जाने की बात से ही गोविंद डर जाता था एक दिन मैं पूछा कि गोविंद आज तुम पुलिस स्टेशन कैसे जा रहे हो पता है उसने क्या जवाब दिया कि सर वहां पर है वैसे सर आप यहां है तो क्या वो स्टेशन नहीं जाएगा रुक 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 सुबे नहाया था क्या पारवाति जी मैंने सुबे नहा लिया था सर मामला इतना मामूली नहीं है जिन जिन गुंडो को हमने बुलाया वो सब पुलिस स्टेशन में और हम टाइम पे नहीं पहुचे तो गडबड हो सकती है इसलिए हमें जल्दी निकलना चाहिए झाल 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 भाई वो देको आया था कर तुम भाई दो चाहे लाना सुन्दर चाहे लेकर आओ आपको लाने में कोई तक्लीफ है नहीं सर यहां का एक्शन मिसने करना चाहता है उसके लिए अभी टाइम है आपको लाने में क्योंकि अभी तो सिर्फ बाते ही होंगी आप जाके आइए अहां ठीक है जाता हूं उस आदमी का नाम बता ना जिसके बाल लंबे है वो लंबे बाल वाल ना उसका नाम रजाक है बैंगलूर का रहने वाला है हम जो भी कहेंगे वो करेगा दस साल से इस आदमी के साथ कौन-कौन है पास सालों से एक साल से छुपने से कुछ नहीं होगा सामें आव कितने सालों से इनके साथ है बाराजाल होगा सर यही बात तो मैं इतनी देर से पूछ रहा था सार सौरी को टुम्भाई क्या बात है अप्पू तुमने उस पर ध्यान नहीं दिया क्या वो अप्पू के हाथ नहीं लगा इसलिए मैंने उससे नहीं पूछा और वो दिमाग तुम्हारे पास नहीं यह खून खराबा कभी खत्म नहीं होगा और इनके घरों में जो बच्चे पैदा होंगे वो भी आगे इसी का बदला लेंगे अपने बच्चों के बारे में सुचों यहां आज के बाद बच्चों को पोलियो डोस पिलाने के लिए भी घर के बाहर कोई कदम नहीं रखेगा अगर यह इस घोटाले में दुबारा दिखा तो उसकी जगे तू बिटेगा अज़ा देख इतना काफी है या और करूं एक काम कर तूह आके कर ले आज कल तुछ जादा नखरा दिखा रहा है तू मुझे ज्यादा मतसिख्ण मुझे पता है मुझे क्या करना है तू तेरा देख मैं देख लूँगा लेकिन तू यही पर बैठा रहे क्या है चिर्कुट तू अपने आपको बहुत बड़ा तोप समझता है अगर दोबारा मेरे बारे में कुछ का तो मैं तेरा मुह तोड़ दूगा अच्छा मुह तोड़ेगा चल तोड़के दिखा तोड़ने से बले पंगा ठीकर दिखा तो क्या हुआ तो क्या हुआ तो क्या हुआ है क्या कर लेगा तो तेरी तो अट रूख जाओ ओ सर आगे अरे सर आए उम्मर यह दिखाएगी तो तेरे सारे काम हो जाएगे कोई टेंशन नहीं ले बेटा अच्छे से बढ़ाए करना है पिता जी हाँ अब्दुल्ला सर आगे आओ सर बैठो मैं बस आपकी बेटी को जिंदगी के बारे में बता रहा था बहुत होश्यार है आप बैठे ना सर सच्छी में मान गया सर इंस्पेक्टर बोले तो ऐसा ही होना चाहिए उस वक में थोड़ा डर गया था लेकिन आपकी टेंशन ज्याद थी लेकिन आप और मैं यहीं रहने वाले है ना खेर छोडो अ अबदुल्ला मेरे खातेर अपने सर से बात करो उसे संज्ञाओ कि यहा ऐसा नहीं चलता यहाँ कोई किसी के काम में टांग नहीं अडाता मैं आपके काम में नहीं अडाता आप मेरे में नी अड़ाते, पर ना टांग कड़ जाती है अ, दिदी इसकी क्या जरूरत थी? अचाहे बहुत अच्छी है जैसे मैं यहां आया वैसे ही बीजु सर के घर, कुटुम सर के घर और गोविन सर के घर में जाओंगा और उन्हें भी समझाने की कोशिश करूँगा आगे तो आप लोग जाने, आप लोगों की किस्मत चलता हूँ सर यह, चलो गोविन सर गोविन सर बाई, गंटी बजाओ अरे, ये सीडियों से नीचे उत्रो हाँ, अब ऐसे मत घुरो, यहीं गोविन का कार नामा छिपा है हाँ, जाकर गोविन से कहो कि उमर भाई मिलने आए ओ, तो तुम ही उमर भाई आधी रात को अकेले घूम रहे हो, तुम्हारे घर वाले तुम्हें मना नहीं करते मेरा गोविन्द और उसके सर, तुम्हारे ही घर पर गए हैं, जाकर उन्हें वापस भेजो, जल्दी जाओ, ये, गाड़ी निकल रहे अब्दुल्ला स्टॉप, बहुत अच्छा है अब्दुकां, शुक्रिया, वहत्य पादे शुक्रिया सर, खाने का हो जोगा है अरे, वो खड़ने ले लिया, लाओ रिमोटडु मुझे, आरे, दर नहीं यार लान आई दर, ये, आपका क्या प्रोग्राम जादू ओगया होगा अज भी जरूरी है कि दॉर में लगता है लिकुल डॉन लगता है अगल बंदूग चली टो बंदूग चले तो भी करे और अरे आना बैर, रजिया, उमर अभी बाहर से आया, इसके लिए चाई आओ कॉफी लाना, बातों बातों में मैं भूली गई कि तुम्हें चाई भी लानी है, अब भी लाती हूं उमर, रहता है यार रजिया मुझे पूछ रही थी, कि नंजेई कोटे का क्या हाल है नंजेई कोटे मेरा ठोड़ी ना यार, रहने के लिए घर नहीं है और साथ देने वाले बीवी बच्चे नहीं है लेकिन तेरे बारे में सोच के अफसोर सो रहा है कि अरे साथ ही इस बारे में जाहन के बाहर बताएंगे तो तेरे दिल पे क्या गुजरेगी इसलिए कह रहा हूं आगे से कोई सवाल या पूस्ताश करने पर बहुता ला ह op जिस घर में औरते रहती हूं, वहां घुसके डाइम पास करना अच्छी बात नहीं है, गन्दी आदत है, अब जूस तो बहुत अच्छा बनाती है, चलता हूं मैं, अच्छा बात अच्छा च्छा आजो, तो फिर अब तुम्हें अकल आ जाएगी, झाल झाल सब्सक्राइब सब्सक्राइब जाएब क्या बात है बच्चों ने गुंडागर्दी छोड़ दी क्या गुंडागर्दी हम भूल गये है सर आप तो हम लोग ठेले चलाते हैं जाएब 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 दोनों पार्टियों के बीच में गड़बंदन होगा ऐसी ख़बर मिली है करनाटक के साथ और तिलंगाना स्ट्रेट की पार्टी के साथ मिलकर डियोपी गड़बंदन करके सीलेक्षन में केंद्र इलेक्षन का सामना करेंगे ऐसा लोगों का कहना है ऐसा बाप जी के अध्यक्ष के लोगों का कहना भी है तेलंगाना बाप जी अध्यक्ष को MP स्वामी और डियोपी पार्टी दल का MP विजयानत उतके साथ Dr. Sangeetha, DST Dal के अध्यक्षे अपने लोगों को सीट मिलनीता है लाल जंडा जीता तो राजसभा हरा जंडा जीता तो लोकसभा तो यह मंत्री सभा क्या होता है यह राजनीती का खेल है हमारा अगला टार्गेट दिल्ली है बाई, कुछ समझा ठीक है, मैं बताता हूँ सर कौन सा पुलिस वाला था वो उसके पुलिस स्टेशन पहुंचने से पहले तक तुम लोग गिल्ली डंडा खेल रहे थे उन लोगों से कैसे निपटना है यह बात समझानी पड़ेगी क्या बात वो नहीं है सर वो पुलिस वाला बहुत गरम खुपड़ी का है उमर फिलाल मुझे छोटे लोगों के बारे में सुनने का टाइम नहीं है वो जो कोई भी हो इलेक्शन होने तक उन सब को अपने काबू में रखो खा के जाना भूग लगी होगी सर मैं जाकर डॉक्टर से मिलकर आता हूँ हम स्वार्द स्वार्द कर दो कर दो सर डॉक्टर के कहने के मुताबिक अबदुल्ला का दायना पैर ओपरेट करना पड़ेगा सुंदर कैसा है वो अभी वाड में है कर दीवार को अभी अभी वेगा है कнет एमद्र वे एफोन कर दोー अबड़ेगा वो उमर था सर रास्ते में लोटते समय ये सब हुआ असल में वो आपको ढून रहा था अचानक पीछे से हमला कर दिया सर लगता है वो हत्यार लेकर चले गए ले जाने तो अपने पास समय है ज्यादा आदमी नहीं मिले क्या यहां क्यों आया है पीट में बहुत दर्द था डॉक्टर ने कहा अच्छे से मालिश होगी तो ठीक हो जाएगा देख इस नंजय कोटे में जो भी आया है कभी काम्याब नहीं हुआ अगर हुआ भी तो यहां से बाहर नहीं जा सका अगर तुझे लगता है कि मैंने काम्याब भी हासिल की है तो इसका मतलब वो पुराना नंजय कोटे नहीं रहा अगर नहीं है समय कोटे नहीं जास अगर नहीं है युराना नहीं है हता है हमार! हमार! वह उस दिन पुलिस टेशन में जो तूने किया उस बात को मैं भूला तक नहीं था और उस पर तू मेरे घर में गुसाया? तुझे पता नहीं तुने किस से पंगा लिया है एव एंकाट! खतम कर देजे! कमारी करenschoter कर देखक요 कर देखक तैन pew कर दो कर देखक और काट डालो इसे आश्वसन एक रोग छेंडने को भूला कर दोग दो कि एक लिए एक आफमा प्रानाटन भडान लिए एक रालाव एक रानीञ में दूडने एक का एक लिए एक लिए एक लोग में भी आफिए अरूँ औरूम जुब जा जुब अध उडवाओं ल túग अब लूग इता है रहाए आर रहाए आर प्राए आर वाव हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ है जीजु सर सामान लेके आगया तो अब क्या करें अब इसका दाया पैर काट दो और अब्दुल्ह जब अपनी आख खोले तो ये दुनिया ना देखे सर हुआ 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 तो झाल झाल सर, हमें इसका किराया तो देना ही पड़ेगा, और सबूत मिटाने के लिए इसे किसी तालाव या नदी में फेकना होगा, तो फिर उसका दूसरा पेर भी काट दू क्या? तो फिर उसका दूसरा दूसरा नजय कोटे से कई लोगों को मार कर भगा दिया गया, उनके वापस आने से भी नहीं बनेगा ये नजय कोटे, अमानाथ और अब्बू सब को जोपड़ पटी में भेज देंगे, अपोजीशन पार्टी की होई, इसलिए उन पे रहाम दिखा रहे हो क्या? उन बातों के जरीए अगर तुमने गंदी पॉलिटिक्स करने की कोशिश भी की ना, तो मैं उनका साथ नहीं दूँगा, और तुम जिन लोगों की बात कर रहे हो, वो सारे हाथ पे हाथ रखके भगाया गया था, मेरे अंदर के शेर को जगाओगे तो पहले उन्हें चीरोंगा, सर, ये पार्टी की बात नहीं है, मैं पार्टी से अलग हो चुका हूँ, वैसे भी नंजे कोटे में रहने वाले सही हैं क्या? वो भी तो गलत है, सर, मेरे साथ आम लोग खड़े हुए, प पर चलकर वो जोपड़ पट्टी देखिए, आपने जो भी कहा मैंने सुना, अब मैं जो कहूंगा वो सुनिये, नंजे कोटे में अभी भी सबका घर है, तुम्हारा जो भी नुकसान हुआ है, संपत्ती, सामान और धर्ती, उन सब के निशान वहाँ पर मौजूद हैं, तुम्हारी पहचान नहीं खोनी चाहिए, तुम लोगों की कॉलोनी और इंद्रा एस्टेट अभी भी नंजे कोटे में ही है, अगर तुम हिम्मत करके फिर से वही सिंदगी जीना चाहो, तो तुम्हें कोई ताकत नहीं रोग सकती, तुम सब को ये हक है, कि तुम भी सोमू की तरह जी हो, हमारी एकता नंजे कोटे में आकर हम से नहीं मिले हैं, अमरनाथ की डर की वज़ा से, ऐसे में जब लोग वहाँ जाएंगे तो अमरनाथ ये देख कर चुप रहेगा, क्या? नंजे कोटे में वापिस आने का दिल तो करता है, लेकिन हम लोग जैसे सोचने वैसे होने वाला नहीं है, यहाँ, जितने भी लोग हैं, उनको डर अमरनाथ से ही है, वो बहुत खतरनाक है, तुम्हारे अंदर जिस चीज का डर बैठा है, पहले उस जर को निकालो, और उस जर को खतम करने के लिए तुम लोगों को वहाँ जाना ही होगा, तेरी तु, मैं जोए, अपू बाई, इससे ज्यादा परदाश ने होगा अपू बाई, इससे ज्यादा परदाश ने होगा, अपू बाई, उस पुलिस वाले ने मेरा पीछा किया और रास्ते में ही मुझे गारी से उतार दिया बीच रास्ते पर मुझे बहुत मारा और उस S.I. ने मुझे पैसे भी ले लिये मैं अकेला आदमी क्या कर सकता था अपू भाई ये जो सूरज है ना ये तमीलियन लोगों से मिल गया है ख करना उस दिन उसके हाथ पैर तोड़ देता हमारे आदमी लोगों की सोच बदल के रख देंगे और इसी लिए मैं बोलता हूं क्या बोलता हूं ये कैश हैंडल करने का काम मैं नहीं करने वाला ये मेरे बस की बात नहीं है नहीं तो ऐसा ही बिचारा मारा जाएगा बहुत हि हिम्मत वाला है इसलिए मुझे पुलिस टेशन बुला पाया हूं भाया अरे यहां बड़ी-बड़ी पाते कर रहा है वहां पुलिस स्टेशन में क्या सांप सूंग या था तुझे भॉंकने वाला कुद्दा कभी कौड़ता नहीं है जितना भी रकम गया है वो इस पूरे गांवालों को खरीदने के लिए काफी था जानते हो इस इस इलाके में जो भी रहता है वो टी वाई पार्टी के प्रती जो इस्जत है उसकी वज़ा से नहीं बलकि एक डर की वज़ा से है और उस डर का नाम है वान एन ओल्ली गणपती बप्पा एमपी बनने का चांस था वो भी निकल गया अब तो नंजय कोटे की कुछ अगा को बेच कर मैं हैद्राबाद जाकर अपनी जिंदगी को समार लोंगी इस पर भरोसा करने से कुछ नहीं होने वाला अब क्या हो गया इतना कुछ तुम्हें दिया वो काफी नहीं है औरत पर गुस्सा करो तो शाप लगता है ये बात कभी नहीं सुनी गया नहीं कैसे सुनी होगी ये सब अनुभाव से पता चलता है तुम यहीं काड़ी में आराम करो मैं एक काम निप्टा कर आता हूं ये तो लड़ाई की शुरुआश है हम पर दबा बनाने की कोशिश मत करना हमी ने तुम्हें उचाई पर पहुचाया है हमें दबा कर रखने की कोशिश मत करना अमर्नाथ कान खोल कर सुन लो हमी ने तुम्हें इतनी सद्दी है ये सब एक चाल है अमर्नाथ ये सारी चाल है तुम्हारे गाउवालों को हटाने का काम रोको ये जंग से पहले का शोला है तुम हमें दबा कर नहीं रख सकते वा क्या बात है आज तुमने मेरे इतनी तारीफ की है जितनी मैंने कभी नहीं सुनी तुम्हारे बोलने के पीछे किस की ताकत है मुझे यही जानना था अब तो ये वक्त ही बताएगा कि किस की ताकत में दम है प्रवचन चालो रखो प्रवचन चालो वो खर्चे के लिए पैसा देंगे हमें बाई से जितना पैसा मांगेंगे उतना देंगे कन्फाम है तो टेंशन मतले अरे बोला ना सव टक्का कॉलेज के फंक्शन में कितना पैसा खर्च होगा हम भी जानते हैं वो जितना मांग रहे हैं उससे आधा देखार वो जगा अपने नाम कर लेंगे अच्छा वो रजाक कहा मेलेगा बैंगलूर में बात क्या है नए कुछ नहीं कि रिजल्ट का कोई टेंचन मतलो मा सब सही होगा बूल रो ना तो गाड़ी में जा में आता हूं चलो बैट अंटर बैट बहाई में आगे बैट अगे बैट यहलो सारो कुटन आपको हमने यहां पर इस तरह से बुलाया आपको जबरदस्ती तो नहीं लगा ना नहीं तो आप मुझे यह बताईए कि इस वक्त पुलिस टेशन में कौन रहता है और यह सारा प्लान बराने से पहले मैंने किस से बात की थी आप से ही की थी ना तो मुझे बताईए पुलिस टेशन में मेरे इलावा आप अकेले बैठेंगे क्या चलिए जवाब दीजे जल्दी वो तो ठीक है लेकिन मुझे लगता है कुछ खतरा है नमस्ते सर पैसे के लि कैसे पता है तुमारा चेहरा सब बटा रहा है सर वो अमरनाथ ने नहीं अपु ने मारा है सर वो डीवाई पी का अध्यक्षेन है इसलिए कि वैसे क्या आप पूरी बात जानते हैं सर अरे मैं उसी के बारे में सोच रहा था हां मैं भी वही सोच रहा था मानना पड़ेगा जैसे ही आपने बात का पता लगा लिया वहां से हट गए चाहे कुछ भी हो डर तो डर ही होता है इसका डर है आप मजाग कर रहे हैं क्या जो लोग आप लोगों को मारने के लिए आये थे आप लोग उनका मुकाबला नहीं कर पाए इसलिए हाँ छिप कर मतलब उन गुंडों के बारे में उस साथ के बारे में पेट्रोल वाली आप लोगों को पता नहीं है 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 आप लोगों सवामती चाहता है तो सारी बाते सच-चच बता दे अमना नाज सर के पुली स्टेशन में गुंडे लोग आपको खतम करने के लिए पेट्रोल बंब ले कर गये हुए हैं यह क्या सर चलिए सब पुली स्टेशन चलते हैं नहीं जाना है शराब पिने के बाहने आया हूँ पर आपका मजाक उड़ाने नहीं आप लोगों को सचाई बता कर कोई फायदा नहीं है पुट्टान सर मुझे मत रोकिये मैं पुली स्टेशन जा रहा हूँ इस उमर में स्टेशन पे सोना ठीक रहे हैं कंट्रोल तुम अपनी दादी के गोद में सो जाओ मुझे बहुत काम करना है चल बाजवाट अखरी प्लान क्या है सर अब बिजू अपना हनुमान का रोकिका अबे पागल हो गया क्या अपने को पुली स्टेशन उड़ा में कहा है इस गाड़ी को नहीं हालू हां मां हम लोग ग्रूप स्टेडी कर रहे हैं ग्रूप स्टेडी ओके एक कट करना कट करना कबसे बज़ रहा है सुनो भाई यहाँ पर कुट्टे हैं क्या नहीं डैनसोर चाहिए क्या मैं यह लेए सकता हूं संत्रा किस बहुत है रहो है क्या क्या कर रहा है पर सर फोन कर दिया सर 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 समझ लाइए यह मां क्यों इतना फोन कर रही है यह चुप रहे है हेलो क्या ना मैं तिर रोजी जब कर रोजी के कपड़े खीचके उसके बाल को पकड़के उसे रुलाने नहीं आया अगर मैंने यहाँ पर अपना रूप दिखाया तो उसका सर्थुष पे पड़ेगा अरे यार तुझ भी कर गाड़ी भगा उस आगे वाली गाड़ी को रूप क्या कर रहा है अरे भाई ऐसे क्या बात हो गई जल्दी चला हो देखो गाड़ी को रोकने का अपने को अरे भाई मेरे घर से भी कॉल आ रहा है अरे भगाना गाड़ी अरे अरे बेटा कहा हो तुम आखिर तुमने यह क्या कर दिया अरे यार बेटा क्या प्राबलम है अरे यार बेटा जी तुम देखिए! अरे, दस आत्मी को साथ लेकर पूरे गाउं में फ्लेक्स लगाने के लिए कहा था कि नहीं, ओफिस के बाहर सिगनल के कोने कोने पर अपने दल की जो पोस्ट है, जहां कहीं भी उसे वहां रखो, और सोमू, उस दिवार पे अपना फ्लेक्स क्यों नहीं लगा अभी तक, लग बड़े इंजीनियर समस्त है, वो कब किस वक्त आएगा पता नहीं, एक बात तो तय है, तमीलियन लोगों का यहां आने का एक मकसद है, वो इलेक्शन में ज़रूर गडबड़ी करेंगे, यह मैं जानता हूँ, यहां के जो तमील लोग हैं एक जमाने में हमारे घर पर खान लोग बच जाएंगे, तो आप लोग शामिल हो जाईएगा, क्योंकि कभी भी उन लोगों के पास आप लोगों को जाने का मौका कल कुछ लोग मरने के लिए आ रहे हैं, सब तयार हो जाओ, मुझे ना सुनना पसंद नहीं सर चलिए कर दो को जाने हो जाएंगे, ठरिके का इसे आएंगे, तरना पत्रального अधित्रावाद नमस्तर पजाबी नदुवाता हा हृता जते मधुच्छरमती सिंधभा माध्वीरता हा सर जिस ओफिसर ने स्यूसाइट कह था उसके भीवी और बच्ची तुम जा कि आ पस चेक्तर हृता हृता है ने तुम जा कि आ ऊस पास चेक्तर हो भाद्या प्रॉल्म कोई प्रब्लम ना था इस की आपके आतरो नहां है आट होगा होगा को इना लोग को इना लोग कर दो का लोग कि दिया आ खगा को इना खगा को लुग को इना द। कर दो कर दो दो खुम को जो फिखे लो क catchy हो ओे वाँ ऊड़ कर दो लो कान कर दो कार्दालो एसे! औन्हें कह जगुआ कि अमीर ενहीं जाओं सुल्टे उसे! सुल हुआ! कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो क्रिया रुपलारारू कर दो कर दो कर दो कर दो कि दी वाई पी फिर से सत्ता में आई तो अमारनाथ का अत्याचार बढ़ जाएगा नहीं पीडी भी साथ देगी सब कुछ बदल जाएगा अबदल बच्पन में किसी बच्चे ने सोचा भी नहीं होगा कि उसकी सिंदेगी नर्क बन जाएगी दो पार्टियों ने मिलके हमारे पूरे गाहों में डाका डालके सब कुछ लूट लिया उस हादसे के बाद सब डर गये थे और एक वक्त ऐसा आया कि खोन खराबा करने वालों का सरवनाश करने के लिए उस लड़के ने अपने आप को तैयार किया बारा साल के लड़के ने दिल में ठान लिया उसे कानून के बारे में कुछ भी नहीं पता था लेकिन कानून के खिलाफ लड़ने की उसने ठान ली थी लेकिन कानून ने उस दिन उसे ही सजा दे के अपनाने की कोशिश भी की थी वक्त तो गुजर गया लेकिन उसके सीने की आग नहीं हुझी वो अब भी उसी आग में चन रहा है बैट वो अपना वो अपना नहीं हुझी जिन को आपने मार कर भगाया था उनका अगले हपते वापस लोटने का प्लान है उनके स्वागत के लिए हम गाउंवाले खटे हुए हैं जोपड़ पट्टी में वो लोग नर्व की जिन्दगी जीर है जब वो लोटकर आएं तो उन्हें नंजे कोटे में चैन से जीने देना महरबानी करके उन्हें अपनी जिन्दगी अपनी तरह जीने का हग दो वो बिचारे पहले से ही परेशान है अब उन्हें और परेशान मत करना यह मैं समझना उनके लिए दया की भीग मांग रहा हूं क्योंकि उनके साथ पूरा देश है और देश के हर नागरे को देश में कहीं भी जाकर रहने का पूरा हक है जब भी उपोजिशन पार्टी वाले आकर मुझसे रिक्वेस्ट करते हैं तो मुझे बहुत मसा आता है लेकिन तुम्हारे रिक्वेस्ट में मजा निया है नंजय कोटे में आजादी से घुमने वाले जोपड़ पटी वालों को तुम लोग पनाह देने की कोशिश कर रहे है मत करो मेरी ताकत को अगर कोई कमजोर करने की कोशिश करता है तो मैं उसे बख्षता नहीं इसलिए उस ओफिसर को कहो कि मेरे घुटनों पर गिर कर रिक्वेस्ट करे तब मैं कुछ सूचूँगा अप्पू इसके बारे में आपका क्या विचार है जो मरने जा रहा हो उसके खिलाफ कोई आफ़त की बात कहे तो उसे जान से मार देने के बराबर है आपके खिलाफ आज का दिन गरीबों का खून चूसने वाले जानवरों को मारने का दिन है यह इत्यास का एक बहुत बड़ा दिन है आप लोगों ने जो सफर शुरू किया था उसकी मन्जिल करीब आ गई है आप लोग अगर सौ साल बाद भी लोटकर नंजय कोटे में आएंगे तब भी आपको वही पुराना सम्मान मिलना चाहिए आज आप जो एक कदम आगे बढ़ाएंगे तो वो आपकी कई पीडियों तक काम आएगा इस एक छोटे से कदम में आपकी कई पीडियों की भलाई छुपी होई है अत्याचार के खिलाफ और हंकार के खिलाफ दबाव बनाने वालों के खिलाफ ये जंग जो आज शुरू हो रही है उसे इतिहास में दर्च किया जाएगा जिन्दा है इतना काफी है और ज्यादा की उमीद मत रखना उर्कार के खिलाफ Verb जिन जिन 59 को चीन नाँ को पुमस कना डाव एजियों के खिला ये भी किया खिलाफ एंग हमें जिसका इंतजार था वो दिन कल है हम जब आगे बढ़कर एहंकार से भरे हुए अत्याचारियों का सामना करते हैं तो आंस वो के लिए कोई जगह नहीं होती हम अगर डटे रहे तो चाहे कानून ही क्यों न बदलना पड़े हमें नंजे कोटे में जगह मिलेगी कल सुबह होने से पहले हमें ओ नहिंकारियों को दबाव बनाने वाले अत्याचारियों को उखार फेकना है ये तो लड़ाई की शुरुआत है हम पर दबाव बनाने की कोशिश मत करना हमी ने तुम्हें उचाएं पर पहुचाया है हमेए दबाकर रखने की कोशिश मत करना है हमें ना ताथ कांठोग अमिने तुम्हें तुम्हें इसक्रति है ये सब एक चार है हम अथा की सारी चार है सब दोड़े साथे वाधिट पर जब दोड़ें एका पू के जगवर पर्टी में डॉकर संगीत है क्या श्याज़ जालो खरो फ्रह प्रेस्पीटिंग होने वाली है तब बता देगी जासा कि आप लोग देख सकते हैं, डियस्पी पार्टी की तैश्यत अपकुछ साथ ही फैल पीजा रही है, और उसके लोग ने किया पुलिस क्या कर रही है, यह हमें देखना होगा सुनो, प्रेस कॉन्फरेंस बुला है, तयार हो जाओ यह तमिलियन लोग यहां लौट कर वापस नहीं आने चाहिए, बी-एश-जेडी को विश्वास दिरना होगा, समझे कि नहीं? हमें दूर से देखते ही छिप जाने वाले, और पास आकर सलह देने वाले, हमेशा वफादार रहें तो मुझे अच्छा लगता है यह जज़िए यह फिरूवादा लोगश लोगता है ड़ादा लोगता है ज्यारे जलिए लाँ ऐरे! जलिए जलिए धनी! जर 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 सर बोड़ी को अभी अभी पैक किया है वो लेकर आ रहे है मैं वो लेकर आ रहे है मैं बीजू ऐसा ही सहर ने आप से कुछ बात करने लिए भीजा है डॉक्टर आप MP बनने का सपना लेकर इस नंजाई कोटे में मत रहू आप ऐसे खड़े रहेंगे तो इसका अंजाम बहुत बुरा होगा सर के बारे में तो तुम जानती हो इसलिए प्यार से समझा रहा हूँ चुप चाप यहां से चली जाओ डॉक्टर बाकी तो इस नंजाई कोटे को छोड़कर तिलंगना कैसे जाना है पता ही होगा याद रखना हर पल तुम्हारे ओपर हमारी नजर है इस बात को याद रखना चलता हूँ बेटी अमरनाथ के दबाव की वज़े से मैंने अप्पू को समर्थन दिया मुझे इसमें ज्यादा दिल्चस्पी नहीं थी वैसे जब प्रेस कॉन्फरेंस होगी तो अप्पो के मामले में दुख जताते हुए थोड़ा आसो बाहलेंगे और क्या डी वाई एस पी पार्टी का नए अभ्यार्थी कौन होगा बताएंगे हमें बताओ इन्य डी वाई पी पार्टी की नई अध्यक्ष मैं नहीं हूँ मैं तो अपना खुद का कारुबार सम्हालने जा रही हूँ थैंक्यू थैंक्यू डरो मत मैं हूँ ए सेंदिल दादी को बोलना असने के लिए बोलना ये पुलिस वालोंने कुछ तंग किया क्या मुझे बताओ न मैं इनको देख लूंगा चाची डरो मत मैं हूँ हम में से कोई भी पार्टी छोड़कर नहीं जाएगा हम सब लोग पूरी तरह से एक जुठ हैं उन्होंने जो काम अधूरा छोड़ाया उसे हमें पूरा करना है इसके लिए वक्त बरबाद नहीं करना चाहिए दादाजी हम लोग निकले क्या यहाँ वहाँ जो भी लोग है वो हमें जीने नहीं देंगे यह देखकर हम गाउं से दूर जाकर बस गए लेकिन अब जब हम वापस अपने घर लोट कर जाना चाहते हैं तो हमारी कोई सुनवाई नहीं है तुम लोगों को कंजोर करनी की उन लोगों की साधिश है ऐसा नहीं होना चाहिए अब वो इस्थिती पूरी तरह बदलने वाली है अमरनाच चाहे जितनी कोशिच कर ले आप लोग इस गाउं में लोट कर आएंगे ही तुम लोगों ने उक्साहिए उसलिए यहा है आप रुकिये मैं बात करता हूं सार हमारी ओफिस में मीटिंग चल रही है इन लोगों के बारे में आप फिकर मत करो आप अपनी ड्यूटी ठीक से कीजिए तो अमरनाथ के डर से तुम लोग यहां पर आके छुप गया हो यही करोगे कब तक भागते रहोगे आप लोग देश में कहीं भी रहे लेकिन इसके जैसे नेता लोग आपके इर्द गूमते ही रहेंगे तब क्या करेंगे आप लोग धर्ती चीर के उसके अंदर छुप जाना अनिता जी यह अकेलापन और यह भयानक दर्द आपसे भी जादा हमने महसूस किया है आपका दर्द मैं समझ सकता हूं आप लोगों को किसी भी हल में नंजय कोटे जाना ही होगा दूसरा और कोई रास्ता नहीं है हमें रास्ता दिखाने वाला इस दुनिया से जा चुका है अब तुम हमें नंजई कोटे जाकर फिर से जिन्दगी सवारने के लिए कह रहे हो मैं जानती हूँ तुम हमारी भलाई जाते हो इतने साल हो गए है लेकिन आज भी हम अमरनात के डर के साय में जी रहे है नंजई कोटे अब भी अमरनात के काबू में है जिसने हमारी भलाई का सपना देखा वो आज इस दुनिया में नहीं आपके लिए मामूली बात होगी पर हमारे लिए नहीं वो चाहता है ना कि मैं उसके पैर पकड़के गड़गड़ा हूँ ठीक हमें जा रहा हूँ अरुब अरुब रहा हूँ जो आपके स्थे शो चाहते हूँ आपके सब्से दित जापके लगड़गा जड़े क्वेज़़ा सो चाहते हूँ है जो आपके ले हुआ जो आपके सब्से के लिए है नहीं तरिवे हैं है है अज अजय के शता है अजय को वा अजय को अजय के वा रफ को वा जो दो रफ हुआ उंप भी पूआ त wished dak sorting करफ दो झाल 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 मेरा और नंजय कोटे का बस एक ही स्वभाव है जो इस धर्ती पर गिरते ही विशाल पेड़ बन जाता है तुम बस एक बौधे हो और मैं एक विशाल पेड़ हूँ ना ही नंजय कोटे बदला और ना ही मैं कि अप्रेम आप हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है यह नंजन कोटे हमेशा मेरा रहेगा तुम लोगों की कमजोरी इसी में है ये उड़ते ही गिर जाते है अर जाते है अर जाते है हुआ थाफ यह थाफ हाफ और जब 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 जए सुआ दा है आर जप हमजय सो गुषादा है तो तुम जैसे मिट जाते हैं झाल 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 जाते हैं कर दोयुकि कर दोचा है कर दो कर दो कर दो खादर जोपर पुट्टी से जो लोग भी यहाँ आ रहे हैं, उनके आने तक यह यहीं रहना चाहिए अब्दोल, उमर की तरह जिसने पाला था उसकी भी ऐसी ही कहानी बन गई अज़ा सुट स्पिस्ट से लिए भी यहाँ रह जुटा जैना चाहिए झाल यहाँ यहाँ पाल चाहिए झाल आके तरह जूग जुटाँ कर दो कर दो कर दो कर दो अ अँ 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 झाल झाल इनके जिन्दगी में भी अब रोश्नी उगने लगी है अपनी पुरानी तकलीफों को भूलकर लोग अब वापस अपने काउं लोटने लगे है नंजे कोटे का वो दर्दनाक इतिहास आज सिर्फ एक कहानी बन कर रहे गया है नंजे कोटे में जो अत्यचार हो रहा था उसे रोकने के लिए जिस एक नायक के आने की उमीद थी वो नायक आया भी था और शायद वो लोट कर वापस फिर आएगा नई सोच, नई शिर्वात, नई योजना उस शक्स के आने का ही इंतजार कर रहे है कर रहे है यहां आने के लिए तुमने किसी की पर्मिशन ली थी क्या हर महिरे यहां आकर उधम मचा देते हो यह दोड़ना पुरी मेरा इलाखा है यहां से कोई भी बचकर जा नहीं सक्ता भूपर वाला भी मुझसे बचकर नहीं जा सक्ता यहां किसे क्या करना है और कैसे जिना है उसका फैसला मैं करता हूँ मुझे मिटाने वाला कोई पैदा नहीं हुआ अब कोई मुझसे माफी मांगे आगे आएगा या फिर मैं उसका सर काट दूँ क्या हुआ कोई परिशानी है क्या झालवानी है अब कर दूँ क्या हुआ कर दो कर दो क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ झाल झाल